नमस्कार दोस्तों। दोस्तों Agri Update यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं एन एस सी का ओल्ड पेपर है, जो ये पेपर है जो 2019-20 का पेपर है, 2019 पिछले लगभग पिछले साल का पेपर है और ये पेपर है TraineeAgriculture का, TraineeAgriculture का ये पेपर है। तो दोस्तों एन एस सी एल की सारी अपडेट पाने के लिए आप Agri Update चैनल को subscribe कर लें, जिससे आपको N S C L national seed corporation संबंधित हर update, old papers, exam patterns सब के बारे में आपको जानकारी मिल सके। दोस्तों ये TraineeAgriculture का पेपर है, आइए हम बात करते हैं। तो दोस्तों पहले तो हम बात करते हैं इसके पेपर पैटर्न की। तो दोस्तों आपको बता दें TraineeAgriculture में जो पेपर है वो उसमें 70 क्वेश्चन एग्रीकल्चर के आते हैं। उसके अलावा 30 क्वेश्चन है जिसमें आपके सारी सब्जेक्ट आती है, जैसे math, reasoning, current affairs, computer और इंग्लिश। तो ये आपके 30 क्वेश्चन में है वो सारी सब्जेक्ट आती हैं और 70 क्वेश्चन एग्रीकल्चर के आते हैं। अगर आपने ट्रेनिंग मार्केटिंग में फॉर्म लगाया हुआ है तो उसमें जो 70 क्वेश्चन एग्रीकल्चर के आते हैं उसमें मार्केटिंग संबंधी क्वेश्चन थोड़े ज़्यादा आते हैं, बाकी जो 30 क्वेश्चन है वो सेम ही आते हैं। तो दोस्तों आइए अब बात करते हैं आगे पेपर की। तो दोस्तों ये 2019 का पेपर है जो TraineeAgriculture का। तो पहला क्वेश्चन है, जठर रस में उपस्थित प्रमुख एंजाइम है। तो दोस्तों जो जठर रस में एंजाइम उपस्थित होता है वो पेप्सिन एंजाइम होता है। नेक्स्ट है, सल्फर डाइऑक्साइड है। तो दोस्तों जो सल्फर डाइऑक्साइड है वो कैसी है, अम्लीय है। यूरिया में पाया जाता है। तो दोस्तों यूरिया में आप सबको पता है यूरिया में जो नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है वो 46% पाई जाती है, 46% नाइट्रोजन। नेक्स्ट है, केला निम्न में से प्रवर्धित होता है। दोस्तों जो केला का जो प्रोपेगेशन होता है वो सकर्स के द्वारा होता है, सकर्स अंतःभूस्तारी एवं घनकंद। सकर्स में भी बात करें तो वो कौन से सकर्स के द्वारा होता है, स्वॉर्ड सकर, जो तलवार सकर होता है उसके द्वारा। नेक्स्ट बात करें, फिनाल जस्ते के चूर्ण के साथ क्रिया करके देता है। तो दोस्तों फिनाल की जिंक के साथ क्रिया कराने से बेंजीन प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, मलिंग नाइन किसका मूल ग्रंथ है? तो दोस्तों जो मलिंग नाइन है वो सेब का मूल ग्रंथ है। रुद्रवत गुड़ाई मतलब अंधी गुड़ाई या जिसको ब्लाइंड होइंग बोलते हैं, संभव है। तो अंधी गुड़ाई जो संभव है वो किसमें संभव है, गन्ने में। तना तथा फल वेदक से अधिक हानि किसमें होती है? तो दोस्तों जो shoot and fruit border borer जो कीट है उसके द्वारा सबसे अधिक हानि बैगन या ब्रिंजल में होती है। केंद्रक के विभाजन को कहा जाता है, केंद्रक के विभाजन को कैरियोकाइनेसिस कहा जाता है और कोशिका के विभाजन को साइटोकाइनिन कहा जाता, साइटोकाइनेसिस कहा जाता है। रानीखेत निम्न में से प्रभावित करता है। तो दोस्तों जो रानीखेत रोग है वो कुक्कुट यानी कि मुर्गियों को सर्वाधिक प्रभावित करता है। खेती जिसमें जिप्सम की संतुष्टि, संतुष्टि होती है, तो दोस्तों जो मूंगफली की फसल है उसमें जिप्सम की अधिक आवश्यकता होती है। नेक्स्ट बात करें, मेरिनो किसकी नस्ल है? तो दोस्तों जो मेरिनो नस्ल है वो भेड़ की नस्ल है। यदि एक ही सिंचाई जल उपलब्ध है तो गेहूं की बुवाई के बाद कब सिंचाई करनी चाहिए? तो दोस्तों जो गेहूँ में 21 दिनों पर जो गेहूँ में जो सी आर आई स्टेज होती है वो 21 दिनों पर आती है। तो जो सबसे पहले जो स्टेज होती है वो सी आर आई स्टेज है, इसी पर अपने को पानी देना चाहिए। यदि एक सिंचाई उपलब्ध है तो सी आर आई स्टेज पर देना चाहिए। जो सी आर आई स्टेज इक्कीस डे की होती है, इसमें इक्कीस डे तो बीस से पच्चीस दिनों में। नेक्स्ट बात करें आलू का वैज्ञानिक नाम है, तो दोस्तों आलू का जो साइंटिफिक नेम है वो सोलेनम ट्यूबरोसम है। कुक्कुट माता रोग निम्न में को प्रभावित करता है, तो दोस्तों जो कुक्कुट माता रोग है वो कुक्कुटों को प्रभावित करता है, पोल्ट्री जैसे मुर्गी वगैरह और भी जो पाले जाते हैं कुक्कुट में उनको। बरसीम चारा के लिए अधिकतम मात्रा में तत्वों की आवश्यकता होती है, तो दोस्तों बरसीम चारा के लिए जो जिस पोषक तत्वों की ज़्यादा आवश्यकता होती है वो फास्फोरस होता है। अरगट किसका रोग है, तो दोस्तों जो अरगट रोग है वो बाजरे में लगता है, मुख्यतः बाजरे का रोग है। चावल की प्रजाति I R छत्तीस किस समूह की है, तो दोस्तों जो I R छत्तीस वेराइटी है वो इंडिका या जो ओराइजा इंडिका चावल होता है उसकी वैरायटी है। निम्न में प्याज में निम्न की उपस्थिति के कारण बदबू आती है, तो दोस्तों जो प्याज में जो स्मेल आती है वो किसके कारण आती है, सल्फर या गंधक के कारण आती है। संकर मक्का के बोने का उचित समय है, तो दोस्तों जो संकर मक्का की बुआई है वो लगभग जून के प्रथम सप्ताह में की जाती है। नेक्स्ट बात करें कल्याणपुर बारामती एक प्रजाति है, तो दोस्तों जो कल्याणपुर बारामती जो प्रजाति है वो करेले की प्रजाति। नेक्स्ट है माइकोलॉजी निम्न का अध्ययन होता है, तो दोस्तों माइकोलॉजी अध्ययन होता है वो फंजाई का होता है। फाइकोलॉजी है वो कवक का होता है, बैक्टीरिया या जीवाणु को होता है जो बैक्टीरियोलॉजी होता है, और वायरस होता है उसका वायरोलॉजी होता है। तो ये क्वेश्चन है माइकोलॉजी का अध्ययन होता है, तो माइकोलॉजी दोस्तों फंजाई का अध्ययन होता है। पाउडरी मिल्ड्यू या चूड़ी फफूंद से कौन से फसल में सर्वाधिक हानि होती है, तो दोस्तों मटर होती है उसमें पाउडरी मिल्ड्यू रोग के कारण अधिक हानि होती है। जो पाउडरी मिल्ड्यू का रोगजनक होता है वो मटर को सर्वाधिक नुकसान पहुंचाता है। नेक्स्ट, कौन सी साग भाजी पौध रोपित कर उगाई जाती है, तो दोस्तों पौध रोपित का मतलब जिसकी पहले नर्सरी तैयार की जाती है, नर्सरी तैयार करने के बाद उसकी रोपाई खेत में किया जाती है। तो जिसमें जो पत्ता गोभी है उसकी क्या है नर्सरी तैयार, गोभी वर्गीय है, पत्ता गोभी, फूल गोभी और सोलेनेसी कुल की जैसे मिर्च और बैगन वगैरह है, टमाटर है, तो उनकी क्या है पहले नर्सरी तैयार की जाती है, क्योंकि इनका बीज क्या है बहुत छोटा होता है, तो उनकी पहले नर्सरी तैयार की जाती है, उसके बाद क्या है इनको खेत में रोपित की जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर खरबूजा, गाजर और मूली हैं, इन तीनों की सीधी बुवाई की जाती है खेत में। तो यहाँ पे जो सही आंसर आएगा वो क्या आएगा, पत्ता गोभी। नेक्स्ट बात करें एजोला का प्रयोग निम्न की खेती में किया जाता है, तो दोस्तों आप सब जानते हो जो एजोला होता है वो नाइट्रोजन बढ़ाने में सहायक होता है, तो इसकी उपयोग अपन धान के खेत में इसका सर्वाधिक उपयोग करते हैं।
प्याज में तीखापन किस कारण होता है? तो दोस्तों प्याज में जो तीखापन होता है वो एल प्रोफाइल डाइसल्फाइड के कारण होता है। नेक्स्ट, पूसा दीपाली किसकी प्रजाति है? तो दोस्तों जो पूसा दीपाली जो प्रजाति है वो फूल गोभी की प्रजाति है। दोस्तों ये हमेशा कंफ्यूजन होता है कि पत्ता गोभी की है या फूल गोभी है। दोस्तों इसको याद रखना, जो पूसा दीपाली प्रजाति है वो फूल गोभी की प्रजाति है। परवनी क्रांति किसकी प्रजाति है? तो दोस्तों जो परवनी क्रांति है वो भिंडी से संबंधित है। जो परवनी क्रांति जिसकी वैरायटी है वो भिंडी। नेक्स्ट है टीएनडी का विस्तारित रूप है। तो दोस्तों टीएनडी होता है जो टोटल डाइजेस्टिव न्यूट्रिएंट होते हैं। नेक्स्ट, पूसा कंचन किसकी प्रजाति है? तो दोस्तों पूसा कंचन जो प्रजाति है वो शलजम की प्रजाति है। वानस्पतिक वर्गीकरण के अनुसार केला का फल है। तो दोस्तों जो केला केला का फ्रूट होता है वो बेरी के टाइप का होता है। नेक्स्ट, ललित और श्वेता निम्न की किस्में हैं। तो दोस्तों जो ललित और श्वेता किस्में है वो अमरूद की किस्में है। पूसा हिमानी प्रजाति है। तो दोस्तों जो पूसा हिमानी प्रजाति वो किसकी है? मूली की। रेफिनस सेटाइवस किसका नाम है? रेफिनस जो सेटाइवस नाम है वो मूली का नाम है। नेक्स्ट, अर्का ज्योति किसकी प्रजाति है? दोस्तों अर्का ज्योति जो प्रजाति है वो तरबूज या वाटरमेलन की प्रजाति है। खोई निम्न का एक उत्पाद है। तो दोस्तों बात करें जो खोई होता है वो जो गन्ना का बाई प्रोडक्ट है एक तरह से वो होता है, खोई गन्ना का उप उत्पाद है। नेक्स्ट बात करें न्यूक्लिक अम्ल है। तो दोस्तों जो न्यूक्लिक अम्ल है वो दीर्घ आणविक यौगिक है, मैक्रो मॉलिक्यूलर कंपाउंड्स। नेक्स्ट, रेशम किसका स्रावण करता है? तो दोस्तों रेशम होते हैं जो लार ग्रंथियों का स्रावण है। जो रेशम का कीट होता है उसकी लार ग्रंथियां होती हैं, उसके द्वारा जो रेशम धागा होता है जो रेशम तो उसकी लार ग्रंथियों से स्रावित होता है। Regional centre of international rice research institute की हाल ही में भारत में कहाँ स्थापित की गई है? तो दोस्तों जो इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट है उसका रीजनल सेंटर बनाया गया है, जो भारत में बनारस में उसका रीजनल सेंटर बनाया गया है, वाराणसी। नेक्स्ट, मानव आहार नाल भित्ति का सबसे भीतरी गर्त है। तो दोस्तों जो मानव आहार नाल की जो सबसे आंतरिक लेयर होती है वो म्यूकोसा होती है। नेक्स्ट बात करें तो शर्करा में पाया जाता है। तो दोस्तों जो शर्करा होती है तो उसमें ग्लूकोज और फ्रक्टोज पाया जाता है। जिंक पाउडर के साथ फिनाल को टप टपकाने पर मिलता है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन पिछले पहले भी था कि फिनाल के साथ जिंक की क्रिया कराने पर अपने को क्या प्राप्त होता है, तो फिनाल के साथ जिंक की क्रिया कराएंगे तो बेंजीन प्राप्त होता है। नेक्स्ट, आम का खाद्य भाग है। तो दोस्तों आम के जो एडिबल पोर्शन है उसकी बात करें तो आम में मध्य व्यक्ति या मीजोकार्प होता है वो खाया जाता है। चोबना निम्न की एक विधि है। तो दोस्तों जो चोबना होता है वो सीड सोइंग की विधि है, जिसमें एक एक बीज को निश्चित अंतराल पर अपन को भूमि में ऐसे लगाया जाता है। नेक्स्ट बात करें तो सूत्री विभाजन में गुणसूत्र बिंदु अलग होता है। तो दोस्तों जो पश्चावस्था यानी कि एनाफेज होती है तो एनाफेज में गुणसूत्र बिंदु क्या है, एक दूसरे से अलग अलग हो जाते हैं। सोयाबीन का वैज्ञानिक नाम है, तो दोस्तों आप सब जानते हैं सोयाबीन का जो वैज्ञानिक नाम है वो ग्लाइकिन मैक्स होता है। शहतूत का फल है, तो दोस्तों जो शहतूत का फल होता है वो सोरेसिस प्रकार का होता है।
अल्प प्रकाशीय पौधा है, अल्पप्रकाशीय मतलब जो शॉर्ट डे प्लांट है वो सोयाबीन का होता है। अंगूर का वैज्ञानिक नाम है, तो दोस्तों अंगूर का वैज्ञानिक नाम वाइटिस वेनिफेरा होता है। जौ में पुष्पक्रम होता है, तो दोस्तों जौ में जो पुष्पक्रम होता है वो असीमाची या जिसको इंग्लिश में रेसीमोस कहते हैं। नेक्स्ट बात करें तो धनिया का कुल है, तो दोस्तों जो धनिया है वो अम्बेली फेरी कुल में आता है, तो धनिया का जो कुल है अम्बेली फेरी कुल होता है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी फसल में रेटूनिंग की जाती है? तो दोस्तों जो रेटूनिंग की क्रिया है वो गन्ने में की जाती है। नेक्स्ट, मूंग में पुंकेसरों की संख्या होती है, तो दोस्तों जो मूंग मूंग का पुष्पक्रम होता है उसमें पुंकेसरों की संख्या दस होती है। कलश पादप है, तो दोस्तों जो कलश पादप है वो कैसा का पादप है? कीटाहारी, कीटों को नष्ट करने वाला है। इलाहाबादी सपेता निम्न में निम्न की एक किस्म है, तो दोस्तों इलाहाबादी जो सपेता किस्म है वो किसकी है? अमरूद की किस्म है। नेक्स्ट, शरीर के कौन से अंग में भदावरी भैंस को पहचाना जाता है? जो दोस्तों जो भदावरी भैंस होती है उसकी त्वचा का रंग कैसा होता है? कॉपर कलर का होता है। और जो कि जबकि मुर्रा जो भैंस होती है उसका जेट ब्लैक यानी कि काला कलर होता है, और जो भदावरी भैंस है उसका कॉपर जैसे तांबिया कलर का रंग होता है। निम्न में से गाय के शरीर पर किस भाग पर गलकंबल होता है? तो दोस्तों जो गाय के शरीर आपने देखा होगा, गाय के जो आगे की दोनों टांगें होती हैं तो उन टांगों के सामने की जो गर्दन होती है तो गर्दन के नीचे क्या है? गलकंबल पाया जाता है। ये काली काफ़ी कन्फ्यूजन वाला क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? गर्दन के नीचे। कई दोस्त क्या बोलते हैं कि अगली टांगों के मध्य होता है, तो दोस्तों जो गलकंबल होता है वो अगली टांगों के मध्य नहीं होता, अगली टांगों से थोड़ा ऊपर की ओर होता है, तो जो गर्दन के नीचे होता है। नेक्स्ट बात करें, एल्फीसोल निम्न की एक कोटि है, तो दोस्तों जो एल्फीसोल है तो वो एल्फीसोल जो मृदाएं लाल मृदाओं में पाया जाता है एल्फीसोल। निम्न में से कौन सा चारा द्विदलीय है? तो दोस्त द्विदलीय का मतलब होता है सर डाइकोट या द्विबीजपत्री, तो जो चारा होता है तो वो लोबिया होता है जो द्विबीजपत्री होता है, काउपी। बाकी मक्का, जई और जो ज्वार है वो सारे के सारे एक बीजपत्री हैं। इनमें कुकुरबिट कौन सा है? तो दोस्तों कुकुरबिट्स की बात करें, कुकुरबिटेसी कुल में जो आते हैं वो है लौकी, कद्दू, तरबूज, खरबूज, करेला, ये कौन से कुल में आते हैं? कुकुरबिटेसी कुल में आते हैं। तो इनमें से कुकुरबिट्स कौन सा है? लौकी। मटर है तो मटर, भिंडी और ये गाजर ये कुकुरबिटेसी में नहीं आते हैं। नेक्स्ट बात करें इनमें से कोल क्रॉप्स कौन सी है? तो दोस्तों जो कोल क्रॉप होती है वो गांठ गोभी को, गांठ गोभी जो गोभी वर्गीय फसलें हैं उनको क्या बोला जाता है? कोल क्रॉप बोला जाता है। तो जैसे गांठ गोभी, फूल गोभी और पत्ता गोभी, ये क्रॉप्स कौन सी होती हैं? कोल क्रॉप्स के अंतर्गत आती हैं। खरबूजा कुकुरबिटेसी है, शकरकंद, मूली ये तो कोल क्रॉप्स के अंदर नहीं आते हैं। नेक्स्ट बात करें शकरकंद का कुल है, तो दोस्तों जो शकरकंद का कुल होता है वो कॉन्वाकुलेसी होता है। नेक्स्ट है सुनहरी चावल गोल्डन राइस जो आंशिक रूप से संशोधित होता है उसमें निम्न में से कौन प्रचुर मात्रा में होता है? तो दोस्तों जो गोल्डन चावल होता है इसको इंटरपोर्टिकस ने विकसित किया था, उसमें विटामिन ए की मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है। नेक्स्ट पंजाब छुआरा प्रजाति है, तो दोस्तों जो पंजाब छुआरा वेराइटी है वो किसकी है? टमाटर की वेराइटी है पंजाब छुआरा। टेरिडोफाइटा भी कहलाते हैं, तो संवहनी अपुष्पोद्भिद पादप होते हैं वो टेरिडोफाइटा कहलाते हैं। नेक्स्ट जीवन की भौतिक क्रिया है, तो दोस्तों जो फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ है जो प्रोटोप्लाज्म यानी कि जीव द्रव्य को कहा जाता है। कोशिका के अंदर जो लिक्विड पदार्थ पाया जाता है उसको क्या बोलते हैं? जीव द्रव्य या प्रोटोप्लाज्म, जो जीवन की एक भौतिक आधारशिला है। मक्के का नर पुष्पक्रम कहलाता है, तो दोस्तों जो मक्के में नर पुष्पक्रम होता है उसको टेसल या बल्लर कहते हैं, हिंदी में जिसको बल्लर कहते हैं और इंग्लिश में इसको टेसल कहते हैं। और जो मादा पुष्पक्रम होता है उसको सिल्क कहा जाता है। मक्के में जो मादा पुष्पक्रम होता है उसको सिल्क कहा जाता है, जबकि नर पुष्प को टेसल कहते हैं। और दोस्तों कभी-कभी पूछ लेता है कि मक्के में कौन सा भाग पहले आता है, कौन सा जो पुष्प है नर पुष्प पहले आता है या मादा पुष्प आता है। तो दोस्तों ध्यान रखना मक्के में है हमेशा नर पुष्प पहले आता है। एक वास्तविक फल विकसित होता है, तो दोस्तों जो रियल फ्रूट होता है या ट्रू फ्रूट होता है वो अंडाशय से विकसित होता है, जबकि जो पुष्पाशय से विकसित होने वाले हैं वो आवासी फल होते हैं। अर्धसूत्री विभाजन होता है, तो दोस्तों परागकोश में क्या है, अर्धसूत्री विभाजन होता है। पौधों में बात करें तो पौधों में परागकोश में अर्धसूत्री विभाजन होता है, जबकि पत्ती, तने और जड़ में समसूत्री विभाजन होता है। पूसा नमना नन्ना निम्न की किस्म है, तो दोस्तों जो पूसा नन्ना किस्म है वो पपीते की किस्म है, इसके पौधे बहुत छोटे होते हैं जिसको किचन गार्डन में भी अपन उगा सकते हैं। तो पूसा नन्ना जो किस्म है वो पपीते की किस्म है। दोस्तों जो सेक्शन बी है अपना, जिसमें मैथ, रीजनिंग और मैथ है, रीजनिंग है, उसके अलावा आपको बता दें उसमें करंट अफेयर्स हैं और इंडिया जीके है, इसके अलावा कंप्यूटर है और इंग्लिश के क्वेश्चन आते हैं। तो दोस्तों ये सेक्शन बी है वो हम नेक्स्ट पार्ट में आपको बताएंगे, जबकि TraineeAgriculture में जो एग्रीकल्चर के क्वेश्चन आते हैं वो ये सत्तर क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों।